Okay so hello and welcome friends और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Android Tech चैनल पर। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सैमसंग के एंड्रॉयड 14 बीटा अपडेट लिस्ट एक बार फिर से अपडेट होकर के आई है। मतलब अपडेट होकर के क्या यहाँ पर कुछ नए स्मार्टफोन्स ऐड किए गए हैं एंड कहा जा रहा है कि इन स्मार्टफोन्स को भी एंड्रॉयड 14 वन यू आई 6.0 का बीटा अपडेट मिल सकता है। एंड यहाँ पर आपने दो स्मार्टफोन्स के नाम ऑलरेडी सुन लिए होंगे, जो कि है Samsung Galaxy A thirty four five G, Samsung Galaxy A fifty four five G. ये दोनों ही स्मार्टफोन्स हैं जो कि सैमसंग ने ऑफिशियली ये चीज़ों को, इन दोनों ही स्मार्टफोन्स को कंफर्म कर दिया है। एंड यहाँ पर 110% आपको इन दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर एंड्रॉयड 14 का अपडेट मिलने वाला है। एंड यहाँ पर सैमसंग ने एंड्रॉयड 14 बीटा अपडेट के रिलीज डेट भी बता दी गई है, जो कि यहाँ पर तारीख बताई गई है सैमसंग की तरफ से नाइन्थ अगस्त 2023। एंड यहाँ पर कल, बल्कि अब कल को फर्स्ट अगस्त लग जाएगी और उसके बाद में यहाँ पर जो टाइम है वो काफ़ी कम हो जाएगा। एंड बात की जाए यहाँ पर सैमसंग के और स्मार्टफोन्स की, तो ए सीरीज़ में यहाँ पर ऐड किए गए हैं, जहाँ पर कि Samsung Galaxy A fifty three five G है एंड यहाँ पर Samsung Galaxy A seventy three five G है। एंड इवन यहाँ पर सैमसंग का एक ऐसी मिड रेंज का स्मार्टफोन है ए ट्वेंटी फोर को भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो इन सभी स्मार्टफोन के लिए सैमसंग यहाँ पर एंड्रॉयड 14 का बीटा अपडेट लेकर के आने वाला है। इवन यहाँ पर एम सीरीज़ का भी गैलेक्सी एम फिफ्टी फोर को यहाँ पर ऐड किया गया है एंड्रॉयड 14 बीटा अपडेट लिस्ट के अंदर। बट मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि इन स्मार्टफोन्स के लिए कोई भी डेट अभी तक कंफर्म नहीं की गई है, ना ही ये कंफर्म किया गया है कि ये स्मार्टफोन अंडर टेस्टिंग गए हैं। हालांकि ये चीज़ सामने निकल करके आई है कि इन स्मार्टफोन को ऐड किया गया है, इन स्मार्टफोन के लिए एंड्रॉयड 14 प्लान किया जा रहा है बीटा को। एंड जहाँ तक मेरा ओपिनियन है, अभी अगर प्लान किया जा रहा है तो आप मान के चलो कि दो महीने एटलीस्ट लगने ही वाले हैं, उसके बाद में ही सैमसंग जो है कोई एक्शन लेगा एंड मतलब उसके बाद में आपको अपडेट मिल सकता है, क्योंकि दो महीने के अंदर ये टेस्टिंग में जाएंगे, टेस्टिंग के बाद में इनके, इनको सपोर्ट किया जाएगा हो सकता है, उसके बाद में आपको जो अपडेट है वो मिलेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आपको एक, एक सवा महीने या डेढ़ महीने के अंदर जो अपडेट है वो मिल जाए। नाउ ये जो चीज़ है सैमसंग के ऊपर डिपेंड करती है कि वो कितने टाइम में और कितने टाइम तलक, अ, अपडेट को रोल आउट कर देता है। एंड जब भी अपडेट रोल आउट होगा या कोई और एंड्रॉयड 14 की रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो डेफिनेटली आपको हमारे चैनल पर, चैनल पर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। मेक श्योर आप सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन कर लें। मैं मिलता हूँ आपसे किसी ऐसे अगले इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो के अंदर। See you in my next video, signing out.